हेलो बच्चों, कैसे आप सभी? होप करती हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे और मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ उत्तल और अवतल लेंस। तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं कि उत्तल और अवतल लेंस होता क्या है। और आ, मतलब आप लोगों को ये लिखने के लिए काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि एग्जाम में पूछ सकता है, आ, तो हम समझ लेते हैं और इसके अलावा कोई टॉपिक समझना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो पहले ये देखिए, अगर आपको समझ में आता है और जहाँ नहीं समझ में आता है, कुछ अगर डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए पहले देख लेते हैं कि उत्तल लेंस क्या होता है, ठीक है। तो जिस गोलीय लेंस, एक तो सबसे पहली बात यह है कि जो उत्तल लेंस और अवतल लेंस है ये किसके भाग हैं, गोलीय लेंस का एक मतलब प्रकार कह सकते हैं कि ये दो प्रकार है कि जो गोलीय लेंस होता है वो एक उत्तल लेंस होता है और एक अवतल प्रकार का लेंस होता है। तो दो प्रकार के लेंस होते हैं। तो उत्तल लेंस क्या होता है, जिस गोलीय लेंस का किनारे का भाग पतला और बीच का भाग मोटा हो उसे उत्तल लेंस कहते हैं। तो ये आपको रटने की तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली अगर उत्तल मतलब होता है उभरा हुआ, इस, इस तरीके से आप याद कर सकते हैं कि उत्तल मतलब उभरा हुआ और अवतल मतलब ऐसे मतलब दबा हुआ, ठीक है। तो उत्तल मतलब उभरा हुआ, अगर उभरा हुआ है तो इस तरीके का गोलीय रचना बनाएगा ये, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए। तो ये ऑब्वियसली इसमें ऊपर का भाग जो क्या है, किनारे का भाग, ये दोनों किनारे क्या हैं, पतले हैं, मतलब आके मिल गए हैं तो ये पतले हो गए। किनारे के भाग पतले होते हैं और बीच का भाग क्या होता है, मोटा हो जाता है। तो इसी को आपको इसमें लिख देना है ताकि आपके मार्क्स आपको मिल जाए। तो जिस गोलीय लेंस का किनारे का भाग पतला और बीच का भाग मोटा हो उसे क्या कहते हैं हम, उसे कहते हैं हम उत्तल लेंस, ठीक है। और इसे अभिसारी लेंस भी कहते हैं। क्या कहते हैं, अभिसारी लेंस। मतलब जो ये किरणें हैं जो यहाँ उत्तल लेंस पे जब पड़ती हैं तो ये क्या होती हैं, सभी इकट्ठा होती हैं, एक कोई चीज दिखाती हैं, ठीक है। और सेम इसका उल्टा होगा हमारे अवतल लेंस में। तो ये जो इकट्ठा होती है ना यहाँ पे सारी किरणें आके, तो इसी वजह से क्या कहते हैं इसे, अभिसारी लेंस भी कहते हैं। सारी किरणें आकर क्या होती हैं, एक बिंदु पर एकत्रित होती हैं इसमें, उत्तल लेंस में, ठीक है। और यही अगर हम देखें, ये आप इस तरीके से आप लिखेंगे और ये डायग्राम दे देंगे तो आपको फुल मार्क्स मिल फुल मार्क्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट हमारा अवतल लेंस। तो अवतल लेंस में आपको क्या करना है, अवतल लेंस में जैसा कि हमने उसमें लिखा था उसका जस्ट अपोजिट होगा ये, क्योंकि इसके जो किनारे के जो भाग होते हैं वो मोटा होता है और बीच वाला जो भाग होता है वो पतला होता है, कि वो क्योंकि अंदर की ओर धंसा हुआ रहता है ये लेंस, ठीक है। तो जिस गोलीय लेंस का किनारे का भाग मोटा और बीच का भाग पतला होता है उसे क्या कहते हैं हम, उसे कहते हैं अवतल लेंस। और इसे अपसारी लेंस भी कहते हैं। अपसारी मतलब ये देखो फैलाया हुआ है, इसमें से जो किरणें निकलती हैं, बाहर जाती हैं, गुजरती हैं, तो वो क्या होती हैं, वो फैल जाती हैं, वो एक ये जो कोई इधर से आई है तो ये इस दिशा में चली गई, ये आई हैं तो ये इस दिशा में चली गई। और उसमें क्या होता था, अवतल उत्तल लेंस में, उत्तल लेंस में किरणें आती थी और एक बिंदु पर आके एकत्रित हो जाती थी, और अवतल लेंस में क्या हो जाती हैं, मतलब इधर उधर फैल जाती है। अब सारी, इसीलिए इसे क्या कहते हैं हम, अपसारी लेंस कहते हैं, और उत्तल लेंस को क्या कहते हैं हम, अभिसारी लेंस कहते हैं। तो ये दोनों अलग अलग। अब इन दोनों में आ, <clears throat> क्या क्या इसके कभी कभी पूछ लेता है कि दोनों में विभिन्नताएं क्या है, मतलब दोनों में अंतर पूछ लेता है। तो अगर आपको वो भी जानना हो तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा। बाकी अगर आपको पूछे कि उत्तल लेंस क्या होता है, अवतल लेंस क्या होता है, तो ये उसके बारे में मतलब ये पूरी जानकारी ये आप लिख देंगे तो इसको आपको मार्क्स दोनों का मिल जाएगा। तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई और टॉपिक समझना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। चलिए मैं मिलूंगी आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you so much for watching.